हेलो फ्रेंड्स क्लासी कुकिंग वित प्रतिभा में आपका स्वागत है उम्मीद करती हूँ आप सब स्वस्था और हेल्दी होंगे आज हम बनाने जा रहे हैं चॉकलेट ब्राउनी जो की बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनके रेडी होगा अगर मेरी वीडियो पूरी देखने के बाद आपको अच्छी और यूस्थफुल लगे तो वीडियो को लाइक सेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा तो आएए श्टार्ट करते हैं हेल्दी सा चॉकलेट ब्राउनी बनाना इसे मैंने आटे से ही त्यार किया है यह हेल्दी भी है देखिए इसका टेक्सर कितना अच्छा आया है बिल्कुल मार्केट की तरह तो आएए श्टार्ट करते हैं बनाना इसके लिए मैंने चीनी लि कर लें गेंगे अज मेरी साइप केकी काटोरी से बनाना बड़ा रही हुं उसी से हम पूरा मैजर करेंगे एक काटोरी के ऑफ से छोड़ा कम है चीनी उसको हम ग्राइंड कर लेंगे अब पंड़ मेड़ए में लीडेर करिप सकते हैं एक ढचान में पीड दो बहर दीज़ लेगे, एक क्षोटा चम्मच है, इसको भी अच्छे से मिक्स कर लीजेगा, अब इसमें दूद एड कर देंगे, एक कटोरी से थोड़ा कम है, अब रीपाइन डालेंगे, एक कटोरी है, अब हम इसमें आठा एड कर देंगे, आठा हमने यहां पे डेड़ कटोरी लि कोकुआ पॉडर ना हो तो आप उसकी जगह पे डार्क बिस्कित का भी प्रयोक कर सकते हैं हाइड एंसी बगएरा का उसे आप ग्राइंड करके पॉडर बना लिजिएगा यहां पे मैंने एक चथाई कोकुआ पॉडर लिया है अब हम सारे को मिक्स कर लेंगे अब हम इसमें बेकिंग पॉडर एट करेंगे आधा चम्मच है और बेकिंग सोडा एक चोथाई अब हम इसमें चॉकलेट एसेंस डालेंगे हो तो जरूर से डालेगा चॉकलेट एसेंस नहीं तो आप वेनेला भी डाल सकते हैं यहां पे मैंने वेनेला भी डाला है चॉकलेट एक चम्मच है और वेनियला उससे थोड़ा कम, यह देखें, अब हम मिक्स कर लेंगे सभी को, इसको 2-3 मिनट तक मिक्स करना है, अच्छी तरह, जब तक इस प्रकार की कंसिस्टेंसी ना हो जाए, अब हम मोल्ट को ग्रीस कर लेंगे, आप चाहे तो बैटर में काजू बदाम हम भी डाल सकते हैं, ड्राय फ्रूट्स बगारा, पर मैंने बिना ड्राय फ्रूट्स के बनाया है, इसे इस प्रकार ग्रीस कर लेंगे, अब मिक्स करके हम इसमें डाल देंगे सभी को, इस प्रकार टैप कर लेंगे, अच्छी तरह, अब हम इसे बेक करेंगे, इसे पहले ही आपके फ्यूद के लिए प्रीप हीट करना रखिया था है अब मैं एकटोरी रिख़ा अभी है फिर हम मोल्द को डाल देंगे और ढख देंगे इससे के इस पर कुछ इस प्रकार का रख देंगे हैं जिसिक उपर से भी अच्छे से बेक हो इसे लो फ्लेम पे बेक करना है 45-50 मिनिट लग जाता है इसको बेक होने में या जब तक पके नहीं तब तक इसे बेक करिएगा लो फ्लेम पे अभी किनारे अच्छा से हुआ नहीं है हम चेक भी कर लेते हैं अभी नहीं हो बेर थोड़ा सा बचा है किनारे इच्छा से हो नहीं है जब हो जाएगा तो किनारे को छोड़ने लग जाएगा 10-15 मिनिट बाद देखिए हमारा ये बेक हो चुका है किनारे को छोड़ दिया है देखिए अलग हो गया है इसे हम चेक कर लेते हैं परफेक्ट बनके रेडी है अब हम इसे निकाल लेंगे एक प्लेट में मत देखिएगा बनना अच्छे से फूलता नहीं है उसके बाद ही आप उपन करेगा 40 मिनट कम से कम अगर आपका बेटर कम है तो बात अलग है इसे अब हम पंके के नीचे ठंडा होने देंगे रूम टेमपरेचर पर देखिए कितना अच्छा केक बन के रेडी हुआ है हमारा ब्राउनी अब हम इसे डी मोल्ड कर लेंगे यह बहुत इसली निकल गया था टैप भी निकलना पड़ा था देखिए हमारा ब्राउनी कितना अच्छा बन के रेडी हुआ है किता फलपी है यह देखिए, अब हम इसे कट कर लेंगे, गार्निसिंग के लिए हमने यहाँ पे कोकुआ पॉडर लिया है, दो चम्मच, आपके पास हो तो हरसी सिरप का भी यूज कर सकते हैं, यहाँ पे आइसिंग सुगर लिया है मैंने, आप इसके जगा पे पिसी चीनी का भी प्रयोग क कर सकते हैं, आइसिंग सुगर एक चम्मच है, इसे हम मिक्स कर लेंगे, दूद की सायता से, बॉल दूद है, ठंडा रूम टेंप्रेचर वाला, इसकी सलेरी तियार करना है, इस प्रकार, आप दूद को जब डाले तो थोड़ा थोड़ा करते हुए, आड करिएगा, और इस प्रकार की कंसिस्टेंसी हमें चाहिए, अब हम इसे गार्निस कर लेंगे, इसके लिए मैंने आपे टाटा नमक का लिया है, पॉलिथिन, इसे फोल्ड कर लेंगे इस प्रकार, और इस प्रकार फोल्ड करके, इसमें ट्रांसफर कर लेंगे, और डाल देंगे, चाहे तो आप इस प्रकार हम गार्निस कर लेंगे और हमारा यम्मी सा ब्राउनी बनके रेडी है सर्व करने के लिए तो कैसी लगी मेरी आज की रेसिपी कमेंट करके जरूर बताईएगा मिलती हूं नेक्ष वीडियो में नई रेसिपी के साथ तब तक के लिए टेक केर बगवाई